नमस्कार, मैं हो ससी, आए जारखन की टोप 25 परमु खबर जानते हैं परमु खबर जानते हैं की बैठाक में हुए निर्णाय ने राज में सबसे विवाजित नियोजन निती वाले भी सर्कार ने अपनी मन्याता दे दी है नियोजन निती के संसोधन में मंजूरी देते वे जारकन से मैट्रिक और इंटर पास होने की पत्रता को समाप्त कर दिया गया है पहले सरकार ने य और इंटर जारकन के पास और अस्थानिय रीती रिवाज की बज़ाता को ही खत्म करने को मंजूरी दे दी गई है वहीं 12 भासाओ के अलावा हिंदी अंग्रेजी और संस्क्रीट भी इसमें जोड़ा गया है जारकन के मौसम में होली आने के साथ ही मौसम बदलाव के संकेत मिल रहे हैं होली के दो दिन पहले आसमान में हलके बादल चा सकते हैं इस दोरान कहीं कहीं गरज के साथ छिटफुट बारिस भी होने की संभावना ब्यक्त की गई है मौसम बदलाव की इस गतिवीदी के साथ ही राजे में प्रीमान सुन गतिवीदी सुरू हो जाएगी इसे तापमान में उता चड़ा होगा बता दे मौसम बिभाग के बैग्यानी अभिसेक अनन्द के अनुसार गत फरवरी मा इस दसक में सबसे गर्म रहा पिछले दस वर्षों के तूला में तापमान सबसे अधिक रहा है पेट्रोल सबसे डरी योजना के लिए बाइक धारकों के राशनकार नहीं होंगे रध मन्तरी जारखन राज एक खाद सुरक्षा दिनियम के तवत राशनकारधारी परिवार के पास निवांधित दो पहिया वाहन के लिए सबसीडरी लेने को लेकर भरांतिया को दूर किया जाएगा मंत्री ने कहा है कि किसी भी राशनकारधारी का कारड इस अधार पर रद नहीं किया जाएगा कि उसने पेट्रोल की सबसीडरी लिया है बित मंद्री ने कहा है कि खाते सुरक्षा योजना के तहट अच्छाजित सभी परिवारों को जिन के पास बाइक हाई होई इस योजना का लाब ले सकते हैं गुरुवार को सदन में बिधायक राज सीनहा के सवाल का जबाब देते हैं मंत्री रामेसर उराव ने कहा एकि राज सरकार के दवारा रासन धारी परिवार को पेट्रोल में 250 रुपए के सब्सिट्री देने की योजना को लेकर अपवा पहलाई गई जिसकी वज़ा से CM सपोर्ट योजना अंतरगत रासन कार धारी लाव नहीं उठा पा रहे मंत्री रामेसर उराव ने कहा एकि रासन कार धारी योग के बीच या अफवा फैला दी गई है कि बाई के लिए पेट्रोल सब्सिट्री लेने वाले का रासन कार खत्म कर दिया जाएगा रामगण उपचुनाव आजसू परत्यासी सुनीता चोधरी की 21 1970 मतों से जीत जारखन के रामगण उपचुनाव को लेकर गुरू अरक हुए मत्गना में आजसू परत्यासी सुनीता चोधरी ने बाजी मार लिया है उन्होंने अपने निकटतम परतिद्वन्दी कॉंग्रेस परत्यासी बजरंग मतों को 21 1970 मतों के अंतर से हराया बताजे 2029 के बाज जारकन में लगाता चार उपचुनाव जीतने वाले महागट बंधन को इस उपचुनाव में गट बंधन ने अपनी एक जुटता का परिचाश देते हुए सफलता का पर्चम लह राया है उपचुनाव में बराहवे राउंड की गिंती में आईसू परत्यासी सुनिता चौधरी को कूल 1,15,679 वोट मिले जबकि कॉंग्रेस परत्यासी बजरंग मतों को 93,699 वोट मिले हाए जारकन कैबिनेट की बैठाग जारकन मंत्राले में सीम हिमान सुरिन के दख्सता में केबिनेट की बैठाग होई इसमें दुर्गा सुरिन विस्टो बिद्याले बिधायाक 2019 के अनुमोद्धन की सुविकरिती दी गई जारकन दुकान एवं परतिष्ठान बिधायक 2018 को आपस लेने की सुविकरिती भी दी गई राज के वरिष्ठ नागरिकों के लिए केंद्र पर्योजीत योजना अटल वयो अभ्यूदय योजना के किरणयन की सुविकरिती दी गई इसके साथ ही अन्य कई महत्पुर्णी ने लिए गए बतादे राश्ट्री ये उच्टर सि ह्खचा अभ्यान के अंत्रगः सुविकरित किये गए दस न्य मडल डिगरी कॉलेज में से साहिप गण जीला अंत्रगः न्य मोडल डिगरी कॉलेज साहिप गण को राज स्कीम में सुविकरिती कर इसके funding pattern में परिवर्थन करने की स्विक्रिती दी गई वहीं कादे सरोजनिक बित्रन उफोकता मामले विभाग रांची में दैनिक परिस्तरामिक परिस्तरामिक पर नियुक्त दो कर्मियों की सेवा निमेती करन की स्विक्रिती भी दी गई है हेमंत सरकार को भाजबा विधायकों ने घेरा लगाया वरष्टाचार में लिप्त रहने का आरोप जारकन विधान सभा के बैट सत्र का चौथा दीन जोरदार हंगामेदार हुआ सबसे पहले तो विधान सभावेट सत्र के चोथे दिन विपक्ष के विधायकों ने विधान सभा के मुखे द्वार पर परदसन किया और जम्पकर नारेबाजी की बिपक्ष के विधायकों ने फरस्टाचारी मुक्ष मंत्री स्थीपा दो खदान को लूटने वाले सरकार स्थीपा दो के नारे लगाए विधायक अमर कुमार बावरी ने कहा है कि जारकन पहला राज है जहामुक मंत्री समेथ उनके मंत्री मंदल के कई मंत्री और अधिकाई फ्रेश्टचार में लिपता है ऐसी सरकार को सत्ता में बने रहने का कोई अधिकार नहीं है उन्होंने कहा है कि जूटे वादे के बल पर सत्ता में आया सरकार जानता के कल्यान की जगह अपनी जेब भरने में लगी हुई है नियोजन निती का नहीं बनना अस्थानी निती पर जानता को गुमरा करना इस सरकार की नियती है पारा सिख्षको को मांदे का होगा भुकतान जारखन के 3700 पारा सिख्षको को जनवरी 2022 में होई बढ़ होत्री को घटाक और मांदे का भुकतान किया जाएगा ए वैसे पारा सिख्षका जिनके सरिफिकेट की अब तक जाँच नहीं हो सकी है बता दे इनके परवान पत्रों की जाँच पूरी होने और नियोक्ती प्राधिकार की और से अनुसंसा आने के बाद उन्हें बढ़ा हुआ मांदे मिलेगा इसी अधार पर जन्वरी 2023 के प्रभाव से प्राथ्मिक स्कूलों के टेट पास पारा सिख्षकों जिनके सरिफिकेट की जाँच नहीं हो सकी है उन्हें 14,000 और जो केवल प्रसिख्षित हैं उन्हें 12,000 का मांदे मिलेगा वहीं मिडिली स्कूल के टेट पास पारा सिख्षकों को 15,000 और केवल प्रसिख्षित को 13,000 का मांदे दिया जाएगा जहारखन में नौकरी के लिए राज से मैट्रिक इंटर बद्याता खत्म जहारखन में सरकारी नौकरीयों के लिए राज जिये के मानेता प्राप्त से दस्कूल से दस्कूल बद्याता को हटा दिया गया है अब बाहर से भी मैट्रिक इंटर करने वाले यहां नौकरी पासकेंगे मुखे मंत्री हेमान सुरन के देखता में हुई केबिनेट की बैठाक में नुयोजान नीती में बड़ा बदलाव लाते हुए या फैसला लिया गया बैठाक में कूल सैंतिस प्रस्ताव पर मुहर लगी है बता दे जे एसेसी परिक्षा इंटर पलस्टू अस्तर संचालन नियमावली 2015 असनातक अस्तरिय परिक्षा नियमावली असनातक वा विसिष्ट योगिता वाले पद नियमावली डिप्लोमा नियमावली जार्खन सेवा सनवर्ग नियमावली में परिवर्तन किया गया है सबी नियमावली से दसवी बरहुवी राजे से करने वाले अस्थाने रीति रिवाज भासा घ्यान की कंडी का हटा दी गई है विद्यार्थी बिना पहचान अपनी समस्य बता सकेंगे विद्यार्थी यदि वे किसी ब्यक्तिगत या समाजिक समस्य से जूझ रहे हैं सिक्षा बिभाग की ओर से राजे के सभी सरकारी स्कूलों में प्रश्ण पेटी और सिकायत पेटी लगाने का निदेस दिया गया है जिन बिद्यार्थियों के स्कूल से समधीत मेडिकल अत्वा कोई अने समस्या है वे बिना नाम लिखे अपनी बात सिकायत पेटी पर लिख कर डाल सकते हैं इस्कूल की पहल से विशे सग बिद्यार्थि की समस्या का निराकरन करेंगे 21,000 बिद्यार्थियों को टैब देने की घोसना विस में उठा सवाल राजमंत्री परिशत ने एक साल पहले फरवरी 2022 में अवासे बिद्यालों में अधेनरत 21,000 बिद्यार्थियों को टैब देने की घोसना की थी यूआओ को रोजगार की मांग को लेकर बिजेपी ने किया परदर्सन जारखन विधान सबाब 17 के दूसरे दिन बिजेपी न न जवानों को रोजगार देने की मांग को लेकर सदन के बाहर हंगामा किया तक्ती पर लिखकर भाजपा के लोग पहुंचे थे कि बेरोजगारों को नोकरी कब तक दोगे बेरोजगारों के लिए नियोजन निती कब लाओगे जारखन में नियोजन निती एक बहुत बड़ा मुद्दा बन गया है क्योंकि लगता नियोजन निती का हवाला दिया जाता है और नोकरी नहीं मिल पाती है बिजेपी के लोग यह बात सरकार से जानना चाह रहे थे मांग भी कर रहे थे कि न्यूजर निती आएगी कब नौकरी मिलेगी कब जारखन भी धान से बाग बैट सत्रे के दूसरे दिन पर्अऔ को ले कर के जिस तरीके से बिजेपी ने आपना रूख असपस्ट किया है उससे एक बात तो साफ है कि जारखन की सबसे ज़्याधा युआओ को रोजगार देने कवादा किया गया था सरकार के युआओ के सामने जो सबसे ज़्यादा किर्किरी हो रही है उसे निपटने के लिए सरकार क्या देगी या तो आने वाले समय में ही पता चलेगा कांग्रेस की हार पर बोले इरफार अंसारी अलपसंख्यकों ने नहीं दिया वोट उपचुनाओं में एंडिये पर त्यासी सुनिता चाधरी जीत गई है और महागडबदन के पर त्यासी बजरंग महतो एकई सयार से अधिक वोटों से हार गए है आईसु उमिद्वार की जीत के बाद नेताओ की परतिकिरिया आने लगी है कॉंग्रेस के निलंबीत विधायक इर्फान अनसारी ने कहा है कि अल्पसंख्यों ने कॉंग्रेस पर त्यासी के वोट नहीं दिया है कॉंग्रेस के सीट गवाने पर चिंता ब्यक्त करते हैं डक्टर इर्फान अनसारी ने कहा है कि या चिंता करने का वक्त है वहीं बिज़ेपी विदायक सीपी सीना ने कहा है कि कॉंग्रेस मुक्त भारत बन रहा है सुक्रवार को पेस होगा जहारखन का बज़ट सुक्रवार को भी 3 वर्ष 2 या 34 के लिए जहारखन का बज़ट पेस किया जाएगा या 4 वार होगा जब सुबे के बीत मंत्री रामेशर उराव बयट पेस करेंगे बतादे बयट को लेकर सब की अपनी अपनी उमीदे है बिपक्षी दालों का साब कहाना है कि इस सरकार से कोई उमीद करना बेकूफी है वहीं सतापक्ष का कहाना है कि आने वाला बयट राजी के विकास का बयट होगा बतादे जहारखन के आने वाले बयट को लेकर के राई निती पर दिक्रियाए भी आनी शुरू हो गई है बिजेपी नेताओ का काना है कि जारकन सरकार चाहे जितना बड़ा बजट बना दे लेकिन 60 फिजी से उपर तो पैसा खर्च नहीं होता हर बार रासी सरेंडर होती है उस पर से अनुपूरक बजट लाकर सरकार पैसों को मंचाहा इस्तिमाल करती है चार मार्च को सैंताली सो पच्पन पदो पर होगी न्योकती अरजुन मुंडा करेंगे रोजगार मेला काउद घाटन अजादी के अमरित महोसों पर भारत सरकार के जनजाते कल्यान मंत्राले की पहल पर स्किल इंडिया इसमें आटो मोबाइल सेक्टर के कोसल विकास, रोजगार, अपरेंटेशीप यूँम करियर कौंसेलिंग पर कारेसाला सहरोजगार मिला का आउजगार किया जाएगा कारकर्म का उद्गाटन केंद्रिय मंत्री अरजुन मुंडा करेंगे जारखन में घटे पि-म किसान के लाभुक 27 लाग से अधिक किसानों को समाने दिकराशी मिली थी। धन्यवाद।